Hello friends, welcome to Dronacharya education. Friends, आज का वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साइंस का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि CUET BEd entrance के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। सो दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। यदि फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद है तो एक लाइक कर लीजिएगा, आपके दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, cause of acid rain is. Acid rain का कारण क्या है? ऑप्शन में देख सकते हो, release of oxide of carbon, nitrogen and sulphur in the atmosphere due to burning of fossil fuels. Next है, friction among clouds causes electric charges या humidity produces acid vapour, sun heat of the clouds. दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर वन होगा, release of oxide of carbon, nitrogen and sulphur, जो कि ये रिलीज हो रहा है एटमॉस्फेयर में due to burning of fossil fuel, fossil fuel को जलाने से, ठीक है। तो इसलिए जो कि एसिड रेन हो रहा है, इसका कारण है सब कुछ। नेक्स्ट है, which of the following is acidic in nature. इसमें से कौन सा जो कि एसिडिक नेचर है? Common salt solution, pure water, lemon juice या baking soda solution. Right answer यहाँ पर आपका होगा लेमन जूस। लेमन जूस जो कि एक एसिडिक सब्सटेंस है। ओके, नेक्स्ट है, what is the volume of 16 gram of oxygen at standard temperature and pressure. Okay, तो 16 ग्राम ऑक्सीजन जो कि है इसका वॉल्यूम कितना होगा एट एसटीपी में? सो, दोस्तों वन मोल ऑफ ऑक्सीजन जो कि होता है 22.4 लीटर। ओके, सो यहाँ पर आपको 16 ग्राम जो कि दिया गया है, इसमें हम नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे, कितना होगा नंबर ऑफ मोल्स का जो कि आपका फॉर्मूला क्या होता है, given mass by molecular mass होता है। तो गिवन मास कितना है, 16 ग्राम है, और ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है जो कि यहाँ पर थर्टी टू होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 16 बाई थर्टी टू हो जाएगा वन बाई टू। ओके, सो यहाँ पर वन बाई टू मोल हो रहा है। तो यहाँ पर हमको निकालना होगा one mole is equal to हो गया 22.4 लीटर। तो हाफ मोल कितना होगा, तो यहाँ पर जब हम हाफ मोल का निकालेंगे तो 22.4 मल्टीप्लाई वन बाई टू होगा, है कि नहीं। तो यहाँ पर आपका देख सकते हो, तो यहाँ पर 11.2 होगा, ठीक है। सो 11.2 लीटर यहाँ पर होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका दो राइट है, ठीक।
नेक्स्ट है mass number of an element is X and it has 11 electron, the number of neutron in it is. So दोस्तों मास नंबर जो कि दिया गया है एक्स है, मास नंबर को हम लिखते हैं जो कि इसका सिंबल होता है ये होता है, तो यहाँ पर आपका एक्स दिया गया है मास नंबर एंड इलेक्ट्रॉन जो कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर 11 है। सो दोस्तों आपको पता होगा जो कि number of electron is equal to number of proton होता है, is equal to atomic number होता है जो कि जेड, ठीक है। और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जब हम निकालते हैं, neutron number of neutron is equal to A minus A minus Z होता है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो कि यहाँ पर आपका सेम हो जाएगा एटॉमिक नंबर से, तो 11 इसका दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ए का वैल्यू है एक्स है और जेड का वैल्यू है 11, तो एक्स माइनस इलेवन यहाँ पर आपका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक्स माइनस इलेवन, ऑप्शन में है यहाँ पर आपका फोर, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर राइट है, ठीक। नेक्स्ट है an example of chemical change is, इसमें से कौन से केमिकल चेंज है, conversion of water into ice, water into ice जो कि यहाँ पर एक फिजिकल ही चेंज हो रहा है दोस्तों, जो कि आइस से आप वाटर बना सकते हो। फिर conversion of water into steam, steam से भी आप वाटर बना सकते हो। नेक्स्ट है heating of a resistor on passing current, जो कि करंट पास होने से रजिस्टर जो है हीटिंग होता है। नेक्स्ट है conversion of heat, conversion of milk into curd, milk जो है कर्ड बनता है, तो दोस्तों कर्ड से आप और मिल्क नहीं बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि conversion of milk into curd जो कि केमिकल चेंज है। ओके, जो भी प्रोडक्ट बनता है प्रोडक्ट से हम जो है अब रिएक्टेंट तक नहीं आ सकते हैं। ओके, जो कि इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है केमिकल चेंज में। ओके, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट है a man is ten feet away from his image in a plane mirror fixed in a wall. एक वॉल में जो कि प्लेन मिरर जो कि फिक्स है, तो ए मैन जो है दस फीट दूरी में है उसका इमेज से। Okay, he walks three feet towards the mirror, जबकि वो three feet towards the mirror, mirror के तरफ जाता है। What is the distance between him and his image now, तो वर्तमान उसका जो है इमेज एंड आदमी जो भी यहाँ पर है उसका डिस्टेंस कितना होगा। तो इसको हम लिखते हैं ऐसे, यहाँ पर एक प्लेन मिरर है। ओके, सो यहाँ पर बोला गया दस feet away from his image, तो यहाँ पर एक मैन है और इसका इमेज यहाँ पर है। ओके, और इसका दूरी जो की है दस फुट फीट है, दस फीट इसका दूरी है। नेक्स्ट बोला गया है he walks three feet towards the mirror, mirror के तरफ जो की है थ्री फीट यहाँ पर चला गया।
ओके, और यहाँ पर भी इमेज जो भी यहाँ पर आपका थ्री फीट इस तरफ चला आएगा। तो अभी जो है इसका डिस्टेंस कितना है यहाँ पर पूछा गया है। तो देख सकते हो टोटल था टेन, यहाँ पर थ्री फीट माइनस हो गया, यहाँ पर थ्री फीट माइनस हो गया, तो कितना बचा दोस्तों मिडिल में, यहाँ पर आपका दो फीट बचा, यहाँ पर दो फीट, तो टोटल यहाँ पर आपका four feet away from means यहाँ पर आपका मैन एंड द इमेज का जो कि डिस्टेंस होगा फोर फीट होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आप देख सकते हो फोर राइट होगा, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर राइट होगा जो कि फोर फीट। ठीक, नेक्स्ट है if a ray of light is going from air to glass and angle of incidence is I and angle of refraction is R we have. So दोस्तों angle of incidence and angle of refraction का जो कि क्या होता है, इसका expression sine I divided by sine R is equal to constant. Option number three यहाँ पर राइट है। ठीक, नेक्स्ट है two resistances of two ohms each are joined in parallel, what is the equivalent resistance. So दोस्तों दो रेजिस्टेंस है, उनका जो है रेजिस्टेंस जो है दो ओम है, तो इनको जो है पैरेलल में ज्वाइन किया गया है, तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा। सो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जब पैरेलल में होता है इसका का फॉर्मूला होगा one by equivalent is equal to one by R one plus one by R two. तो आर वन और are to का वैल्यू यहाँ पर आपका दो ओम दिया गया है, तो one by two plus one by two, तो इसका वैल्यू वन आ जाएगा। तो इक्विवेलेंट जब हम निकालेंगे तो भी वन आएगा। ओके, सो टोटल जो कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा वन ओम। ठीक, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर वन राइट है वन ओम। नेक्स्ट है what unbalance force in newton will accelerate if 25 kg of body from 5 meter per second to 10 meter per second in 5 second. तो यहाँ पर आपको पूछा गया फोर्स। <clears throat> सो फोर्स का आ, क्या होता है फॉर्मूला, मास मल्टीप्लाई एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन यहाँ पर जो कि है आपको निकालना होगा, मास तो आपका 25 kg है। ओके, तो ए का वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हो, v minus U by T. तो यहाँ पर आपका v का वैल्यू है टेन, u का वैल्यू है फाइव एंड टाइम है फाइव सेकेंड। ओके, सो यहाँ पर आपका ऊपर है मीटर पर सेकेंड और टाइम है सेकेंड। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाएगा ए का वैल्यू। तो यहाँ पर आपको पुट करना होगा जो कि यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, एम यहाँ पर आपका वन है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इसका वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी फाइव के जी Per K G into metre per second square. तो यहाँ पर आपका 25 न्यूटन होगा, ठीक। तो 25 न्यूटन इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा शायद। ओके, सो राइट आंसर यहाँ पर आपका 25 न्यूटन होगा, option number 3। Okay, next है what is the unit of, sorry what is the unit of, watt किसका यूनिट है? यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि पावर, पावर का यूनिट जो है वाट है, ठीक। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट है the planet nearest to earth in our solar system is. Solar system में जो कि सबसे नियरेस्ट प्लानेट कौन सा है? अर्थ का। ओके, सो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर आपका है वेनस। वेनस जो है सबसे नियरेस्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि सोलर सिस्टम में जो कि प्लानेट जो होते हैं, यहाँ पर आपका सन है। तो यहाँ पर आपको छोटा सा ट्रिक है, एम जे, यहाँ पर आपको लिखना होगा ई वी एम। नेक्स्ट आपका एस यू एन, ऐसे आपको लिख सकते हो। Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Okay, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। सो अर्थ का जो कि नियरेस्ट है फ्रेंड्स वेनस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, alpha particles are, alpha particles क्या होते हैं? पॉजिटिवली चार्ज, नेगेटिवली चार्ज या not charge, same as photons. दोस्तों अल्फा पार्टिकल जो कि यहाँ पर होगा right answer positively charge particle होते हैं, ठीक। नेक्स्ट है night blindness is caused due to. Night blindness जो है किस लिए होता है, किसका डेफिशिएंसी से? Vitamin deficiency of vitamin A, deficiency of vitamin B या डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन सी या एक्सेस ऑफ विटामिन ए। दोस्तों राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन ए की वजह से जो कि होता है नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, Why a flash of lightning is seen before the sound of thunder is heard. So दोस्तों पहले जो कि आपको लाइट जो कि दिखाई देता है उसके बाद जो कि थंडर आता है, तो ये किस लिए होता है दोस्तों? दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि because light travels faster than sound. Sound जो कि है सबसे आ, मतलब साउंड से ज़्यादा फास्ट में जो कि है लाइट ट्रैवल करता है, इसलिए जो कि पहले आपको लाइट दिखाई पड़ता है उसके बाद जो कि आपको साउंड सुनाई देता है थंडर का, ठीक। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है the disease jaundice is associated with. Jaundice disease जो है यहाँ पर किससे एसोसिएट है? आईज से, लंग्स, गम्स या लीवर। राइट आंसर रहेगा यहाँ पर लीवर से यहाँ पर एसोसिएट होगा। नेक्स्ट है it is the process by which green plants manufacture food in the form of carbohydrates in the presence of sunlight. Green plant जो है मैन्युफैक्चर करते हैं फूड जो कि कार्बोहाइड्रेट्स के फॉर्म में in the presence of sunlight. तो ये क्या होता है, ये प्रोसेस को क्या बोला जाता है? यहाँ पर राइट आंसर है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में ये सब कुछ होता है। सो नेक्स्ट है which of the following is not an essential micronutrients of plants. इसमें से कौन सा जो कि एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं है प्लांट्स का? जिंक, कॉपर, बोरॉन या सोडियम। दोस्तों माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का यहाँ पर हम देखें तो सोडियम यहाँ पर आपका एक नहीं है, जो कि बाकी सब जो कि एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है प्लांट्स का, सोडियम यहाँ पर आपका नहीं है। ओके, नेक्स्ट है what is the measure of acidity of a liquid. किसी भी लिक्विड का एसिडिटी को हम कैसे मेजर कर पाएंगे? बॉइलिंग पॉइंट से, फ्रीजिंग पॉइंट या फिर पीएच डेंसिटी। यहाँ पर राइट आंसर है जो कि पीएच। ओके, पीएच से यहाँ पर पीएच स्केल से यहाँ पर हम सब कुछ निकाल पाएंगे। नेक्स्ट है which of the following is also known as laughing gas. इसमें से कौन सा गैस को हम लाफिंग गैस के हिसाब से जानते हैं? Helium, nitrous oxide, nitrogen dioxide या नाइट्रोजन। फ्रेंड्स राइट आंसर है यहाँ पर आपका नाइट्रस ऑक्साइड, जो कि इसका फॉर्मूला होगा N two O, nitrous oxide. Next है respiration involves exchange of. Respiration में क्या इन्वॉल्व होते हैं, क्या क्या यहाँ पर एक्सचेंज होते हैं? ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड या फिर oxygen and nitrogen, nitrogen and carbon dioxide या hydrogen and nitrogen. Right answer है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है रेस्पिरेशन में। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स यहाँ पर हम सभी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं जो भी था यहाँ पर। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो फ्रेंड्स वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you friends, thank you for watching.